Hello everyone, welcome back to Pankaj English. तो आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं रूल नंबर 19। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग और कंफ्यूजिंग है, ध्यान से देखिए और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच कीजिएगा। देखो, द प्लस adjective है। अगर कभी भी आपको द प्लस adjective मिल जाता है और ये वाक्य का सब्जेक्ट का कार्य करता है तो ध्यान दीजिएगा, वाक्य का सब्जेक्ट या वाक्य का ऑब्जेक्ट का कार्य करता है बोले तो नॉन इक्विवेलेंट कार्य करता है तो ये सिंगुलर समझा जाता है कि प्लुरल। सबसे पहले तो आप जानते होंगे कि what is adjective. Adjective is a qualifying word that comes to qualify noun और प्रोनाउन। adjective एक वर्ड है जो क्वालिफाई करता है नाउन और प्रोनाउन को। जो नाउन और प्रोनाउन के बारे में कुछ भी बताता है उसी को बोलते हैं adjective. ऐसे तो adjective अक्सर नाउन के साथ आता है, लेकिन कभी-कभी adjective बिना नाउन का भी आ सकता है। जैसे ध्यान दो, जब adjective का प्रयोग नाउन के साथ होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, adjective का प्रयोग जब नाउन के साथ होगा तो ये जो नाउन होगा सिंगुलर प्लुरल दोनों हो सकता है। अच्छा, यहाँ पे adjective जो है क्वालिफाई किसको कर रहा है? नाउन को। इसके साथ ए भी आ सकता है, एन भी आ सकता है, द भी आ सकता है। ठीक है, ये तीनों आर्टिकल में से कोई भी आ सकता है, डिपेंड करता है सिचुएशन पर। ए एन द को समझना थोड़ा सा मुश्किल है। इस वीडियो में आपको कहाँ पे ए आएगा, कहाँ पे एन आएगा, कहाँ पे द आएगा समझाया नहीं जा सकता, तो ये कभी दूसरे वीडियो में समझाया जाएगा। तो इतना सी बात समझो कि नाउन के साथ adjective आएगा, adjective के साथ ए ऑब्लिक एन और द आ सकता है। लेकिन adjective के साथ जो वर्ब लगेंगे वो सिंगुलर होंगे कि प्लुरल, तो ध्यान दीजिएगा ए यहां से यहां तक लेकर इसको बोला जाता है नाउन फ्रेज। क्या बोलते हैं? नाउन फ्रेज। अच्छा, नाउन फ्रेज में जो सब्जेक्ट वर्ब लगता है वो मेन नाउन के अनुसार लगता है, और मेन नाउन कहाँ होता है? अंतिम में। अगर ये नाउन मेरे भाई सिंगुलर होगा तो ध्यान दीजिएगा वर्ब जो हमारा लेगा वो क्या लेगा? सिंगुलर वर्ब लेगा। और अगर जो ये नाउन फ्रेज का जो अंतिम वर्ड है नाउन, अगर ये प्लूरल हुआ, कैसे मेरे भाई? अगर ये प्लूरल हुआ तो जो वर्ब का यूज हम लोग करेंगे, जो जिस वर्ब का हम लोग यूज करेंगे वो वर्ब हमारा क्या होगा? प्लूरल होगा। तो ध्यान दीजिएगा, जब कभी ए ऑब्लिक एन के साथ adjective आए, adjective के साथ नाउन आए, तो फिर इसके साथ वर्ब कैसे यूज किया जाएगा? तो इसके साथ वर्ब यूज किया जाएगा अकॉर्डिंग टू नाउन। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पूरे को क्या बोल देते हैं? नाउन फ्रेज। नाउन फ्रेज में मेन नाउन कौन होता है? अंतिम वाला। अगर ये नाउन सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, और अगर ये नाउन प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब यूज करेंगे। जैसे द पुअर गर्ल बोलेंगे तो इज, और द पुअर गर्ल्स बोलेंगे तो क्या हो जाएगा? आर। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, यहाँ पे एग्जांपल है the poor girl is working hard. जो गरीब लड़की है पूरी मेहनत से, पूरी लगन से कार्य कर रही है, मेहनत कर रही है। तो ध्यान दीजिएगा ये हमारा क्या है? सिंगुलर नाउन है। ये क्या है? adjective है। पुअर क्या है? adjective है, जो डिस्क्रिप्शन दे रहा है किसका? गर्ल का। जब सिंगुलर नाउन है तो वर्ब क्या लगा? सिंगुलर वर्ब। इसमें किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। यहाँ पे देखोगे the poor girls are working hard, कह रहा है कि गरीब जो लड़कियां हैं वो बहुत लगन से मेहनत कर रही हैं। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो है पीसीएन है, प्लूरल काउंटेबल नाउन है और ये हमारा क्या है? adjective है एडीजे है। ये किसको क्वालिफाई कर रहा है? नाउन को। तो जब नाउन हमारा प्लूरल है मेरे भाई तो वर्ब क्या यूज करेंगे? प्लूरल वर्ब यूज करेंगे और आर हमारा क्या है? पीबी है। तो इस सेंटेंस में किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। यहाँ पे एक लड़की, एक गरीब लड़की है जो पूरी लगन से मेहनत कर रही है, लेकिन यहाँ पे एक से ज्यादा गरीब लड़कियां हैं जो मेहनत कर, मेहनत कर रही है। तो डिपेंड करता है किस चीज पे? नाउन पे। नाउन सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब और नाउन प्लूरल है तो क्या? प्लूरल वर्ब। लेकिन एक सिचुएशन ऐसा आएगा डियर कि केवल द प्लस adjective आएगा, यहाँ पे नाउन नहीं रहेगा, नाउन की अनुपस्थिति रहेगा, नाउन का एब्सेंस रहेगा। तो द प्लस adjective किसका काम करने लगेगा? नाउन इक्विवेलेंट। किसका इक्विवेलेंट? नाउन के समान, नाउन की इक्विवेलेंट काम करने लगेगा, है ना, नाउन इक्विवेलेंट। अच्छा, जब नाउन इक्विवेलेंट ही कार्य करने लगेगा डियर, तो द प्लस adjective क्या दर्शाएगा? द प्लस adjective दर्शाएगा द इंटायर कम्युनिटी। क्या दर्शाएगा? The entire community, the entire community, entire या होल कम्युनिटी को दर्शाएगा of the same quality. Different quality नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए? ऑफ सेम क्वालिटी। एक ही प्रकार के गुण को दर्शाने के लिए, एक ही प्रकार के गुण, एक ही प्रकार के गुण या दोष के दायरे में आने वाले इंटायर कम्युनिटी को दर्शाने के लिए आता है द प्लस adjective. और आप जानते हैं जब इंटायर कम्युनिटी को दर्शा दिया जाएगा, जब इंटायर कम्युनिटी को दर्शाया जाएगा तो ध्यान देना मेरे भाई, ये हमेशा हमेशा के लिए क्या होगा? प्लूरल। ये क्या होगा? ऑलवेज क्या हो जाएगा? प्लूरल हो जाएगा। और जब ये ऑलवेज प्लूरल हो जाएगा तो वर्ब क्या लेगा? वर्ब हमेशा प्लूरल लेगा और प्रोनाउन भी क्या लेगा? प्लूरल लेगा। यही आपका कॉन्सेप्ट था, बहुत इंटरेस्टिंग। तो द के साथ adjective आए, adjective के साथ नाउन आए तो सिंगुलर प्लूरल दोनों हो सकता है, डिपेंड करेगा नाउन पे। लेकिन द के साथ adjective आता है और इस adjective के साथ नाउन नहीं आता है तो the plus adjective entire community को दर्शाएगा और इंटायर कम्युनिटी को दर्शाएगा तो ये प्लूरल समझा जाएगा, वर्ब भी प्लूरल लेगा और साथ साथ प्रोनाउन भी क्या लेगा? प्लूरल लेगा। शायद अभी तक आपको अगर समझ में नहीं आया है तो कुछ मैं आपको एग्जाम्पल करवाता हूँ। द ब्लैक टीचर का मतलब हुआ मैं, ये केवल मेरा मामला है कि हम काले हैं। द ब्लैक टीचर्स का मतलब हुआ कुछ शिक्षक हैं जो क्या हैं? काले हैं। ध्यान दीजिएगा, the intelligent, the intelligent student का मतलब हुआ एक विद्यार्थी का मामला है कि वो तेज है। द इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स इसका मतलब है कि कुछ बच्चे हैं जो क्या है? तेज हैं। लेकिन अगर बोल देते हैं द इंटेलिजेंट, इसका मतलब हो गया दुनिया के सारे तेज लोग। द पुअर गर्ल, एक लड़की का मामला है कि वो गरीब हैं। द पुअर गर्ल्स, कुछ लड़कियों का मामला है कि वो गरीब हैं। लेकिन अगर कहीं बोल दोगे द पुअर, तो इसका मतलब हो जाएगा दुनिया के सारे गरीब लोग, दुनिया के सारे गरीब लोग। इंटायर कम्युनिटी का बोध करवाएगा, इंटायर कम्युनिटी का बोध करवाएगा तो प्लूरल रहेगा, वर्ब भी क्या लेगा? प्लूरल लेगा।
The rich, the rich, the rich person का मतलब हुआ एक आदमी का मामला है कि वो अमीर है। द रिच पर्सन्स का मतलब हुआ कुछ आदमियों का मामला है कि वो क्या है, अमीर है। लेकिन बोल देंगे द रिच, द रिच का मतलब हो जाएगा दुनिया के सारे अमीर लोग। द रिच का मतलब हो जाएगा इंटायर कम्युनिटी, और इंटायर कम्युनिटी हो जाएगा तो हमेशा हमेशा के लिए प्लूरल रहेगा, वर्ब क्या लेगा, प्लूरल लेगा। याद रहे the plus adjective denotes the entire community of the same quality, so it is always plural and given plural verb. We never use s oblique es with the plus adjective. The plus adjective खुद ही प्लूरल होता है, तो कभी भी द प्लस adjective के साथ आप एस नहीं लगाओगे। सोच कर बोलना, द पुअर्स की द पुअर, तो जवाब है द पुअर। द इंटेलिजेंट्स की द इंटेलिजेंट, तो जवाब है द इंटेलिजेंट। द ब्यूटीफुल्स की द ब्यूटीफुल, तो जवाब है द ब्यूटीफुल। क्लियर है कि नहीं? चलिए अब करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। देखिए देखिए समझिए। The poor is very laborious, बताओगे सही कि गलत? तो इतनी सी बात बताओ कि द है और ये पुअर क्या है, adjective है। अब कहना चाहते हैं कि गरीब लोग क्या होते हैं, बहुत मेहनती होते हैं। ये सेंटेंस हमारा क्या है, गलत है। ये हमेशा प्लूरल होता है, तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब कैसे दे दिए, गलत है। The poors are very laborious, ध्यान दीजिएगा ये भी गलत है, ये भी क्या है, गलत है। अब बोलिएगा क्यों गलत है सर, वर्ब तो प्लूरल यूज करा, ये तो सही है, द प्लस adjective खुद ही प्लूरल होता है, तो इसमें आप एस कैसे लगा दिए, ये भी गलत है। The poor are very laborious, यहाँ पे देखोगे क्या है, द है और द के बाद क्या है, adjective है। तो द प्लस adjective हमेशा प्लूरल होता है, तो इस सेंटेंस में किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। द प्लस पुअर क्या हो गया, प्लूरल हो गया, इंटायर कम्युनिटी को दर्शाया, पूरे गरीब लोग। और जब प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब लेगा, तो यहाँ पे बताओगे आर का प्रयोग गलत है कि सही, तो ये बिल्कुल हमारा क्या है, सही है। आगे ध्यान दीजिएगा, the riches should help the क्या हो गया, poors. The riches should help the हो गया क्या, पुअर्स। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि अमीर लोग को गरीब लोग की सहायता करना चाहिए। आप बढ़िया से एक बात यहाँ पे देखोगे, द रिचेज, द रिच का मतलब ही हो गया अमीर लोग, तो इसमें ध्यान दीजिएगा ई एस नहीं लगेगा। और द पुअर का मतलब ही हो गया पूरा गरीब लोग, तो इसमें हम लोग एस का प्रयोग नहीं करेंगे। अच्छा, एक कॉन्सेप्ट मैं आपको और बता देता हूं, ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिएगा भाई मेरे, बहुत इंटरेस्टिंग है। The plus adjective entire community को दर्शाता है और ये समझा जाता है क्या, प्लूरल। ये क्या समझा जाता है, प्लूरल समझा जाता है। याद रहे कभी इस द प्लस adjective का पजेशन दर्शाना पड़े, क्या दर्शाना पड़े, पजेशन। पजेशन मीन्स क्या होता है, अधिकार। पजेशन मीन्स क्या होता है मेरे भाई, पजेशन मीन्स होता है अधिकार। जब कभी the plus adjective, the plus adjective किसके इक्विवेलेंट है, नाउन इक्विवेलेंट, तो इसका अधिकार दर्शाया जाएगा। अधिकार कहने का मतलब है का, के की हो गया की, का के की। तो का के की के सेंस में जब इसका प्रयोग किया जाना तो फिर ध्यान दीजिएगा इसके लिए इसके लिए अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना गलत होगा। हम लोग प्रयोग क्या करेंगे? ऑफ। किसका प्रयोग करेंगे? ऑफ का। ये अपोस्ट्रोफी एस और ऑफ क्या दर्शाता है? पोजीशन दर्शाता है। इसका डेप्थ वाला कॉन्सेप्ट जो होगा हम नेक्स्ट वीडियो में या अलग एक सेपरेट वीडियो में बता देंगे कि ये पोजीशन में अपोस्ट्रोफी एस कब आता है और ऑफ ऑफ का आता है। इतना सी बात मैं बता देता हूं कि सजीव का पोजीशन दर्शाने के लिए अपोस्ट्रोफी एस आता है, जबकि निर्जीव का पोजीशन दर्शाने के लिए, नॉन लिविंग का पोजीशन दर्शाने के लिए ऑफ आता है। जैसे राम का घोड़ा राम अपोस्ट्रोफी एस हॉर्स होगा, ठीक है। बिल्ली का पूंछ वहां पे अपोस्ट्रोफी एस होगा, कुत्ता का पूंछ अपोस्ट्रोफी एस होगा, ठीक है। गाय का सींग अपोस्ट्रोफी एस होगा, लेकिन कुर्सी का पैर ऑफ लगाएंगे, मेरे रूम का खिड़की क्या लगाएंगे? ऑफ लगाएंगे। मैंने क्या बोला? लिविंग थिंग का, लिविंग थिंग का सजीव का पोजीशन दर्शाने के लिए अपोस्ट्रोफी एस और निर्जीव का पोजीशन दर्शाने के लिए क्या आता है? ऑफ। वो तो बात की बात हो गया। इतना सी बात याद रखिएगा कि the plus adjective noun equivalent तो बन सकता है, नाउन का कार्य तो कर सकता है, पर्सन को दर्शा सकता है, लेकिन पोजीशन दर्शाने के लिए कभी भी अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं होने देगा। किसका प्रयोग करेगा? ऑफ का। आई होप कि आपको बहुत अच्छा से कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि द रिचेज नहीं होगा, द रिच होगा, और द पुअर्स नहीं क्या होगा, द पुअर होगा। आगे देखिएगा यहाँ पे, the poor's plight in India is very pathetic and to top it all there is none to improve their condition. कोई भी नहीं है जो इनके कंडीशन को इंप्रूव कर पाए। चूंकि ये एग्जाम का क्वेश्चन है इसलिए मैंने इतना बड़ा लिखा, आपको लगेगा कि एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है इसलिए मैंने पूरे सेंटेंस को लिख दिया। यहाँ पे द प्लस adjective है, कह रहे हैं गरीब लोग का दुर्दशा। तो ध्यान दीजिए the plus poor, the plus adjective में आप अपोस्ट्रोफी नहीं दर्शा सकते, तो ये पूरे का पूरे सेंटेंस गलत है। गलती किस पार्ट में? फर्स्ट पार्ट में। इसको आपको इंप्रूव करना होगा। इंप्रूव कैसे करोगे? The plight of the poor, क्या हो जाएगा? The plight of the poor, the plight of the क्या हो जाएगा? पुअर हो जाएगा। गरीब लोग का क्या दुर्दशा। तो आप द पुअर में अपोस्ट्रोफी एस नहीं यूज कर सकते। ध्यान दीजिएगा द प्लस adjective से जितने तरह से आपको एरर करेगा वो सारे प्रकार का एरर मैं अपने अनुसार करवा दिया। आई प्रोमिस कि द प्लस adjective से क्वेश्चन आएंगे तो इससे बाहर क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस वीडियो में यहीं तक, अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से सारे रूल्स को रिवाइज करते रहिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रूल नंबर ट्वेंटी में। तब तक बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।